बल, ताकत, स्ट्रेंथ या फिर पावर, एक ऐसी चीज़ जो हम सभी को लाइफ में कभी ना कभी चाहिए होती है या रोज़ चाहिए होती है। हमेशा हम क्या बोलते हैं, ताकत, ताकत होनी चाहिए, स्ट्रेंथ होनी चाहिए, राइट। या कई बार हम मूवीज़, हिंदी मूवीज़ में भी सुनते होंगे कि अबला नारी पर अत्याचार कर रहा है। अबला, अबला मतलब जिसके ऊपर, जिसके पास ताकत नहीं है, राइट। सो हमेशा ताकत शरीर में बनी होनी चाहिए, ऐसा आयुर्वेद बोलता है। इसलिए आयुर्वेद के जो भी शोधन है, शोधन मतलब जिसको हम पंचकर्म बोलते हैं, जिसमें हम शरीर की सफाई करते हैं, वो है वमन, वॉमिट उल्टी करके, विरेचन मोशन लूज मोशन करके, बस्ती जहाँ से पेट साफ होता है वहाँ से तेल काढ़े दे के, नस्य नाक में औषधि डाल के, रक्त मोक्षण करके, या आयुर्वेद का कोई भी ट्रीटमेंट किया जाए तो उसमें सबसे मेन चीज़ क्या है, सबसे मेन चीज़ वो बोलते हैं बल की रक्षा करना। मतलब हम आयुर्वेद में कोई भी क्लीनिंग ऐसा नहीं है कि पानी पिया, उंगली डाला, उल्टी करते जाओ करते जाओ। जैसे ही वो पेशेंट थोड़ा भी थकने लगेगा या उसका बल कम होने लगेगा, उसकी स्ट्रेंथ कम होने लग जाएगी, तुरंत हम वो शोधन वहीं पे स्टॉप कर देते हैं। क्यों? क्योंकि बल को बचा कर रखना सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आयुर्वेद में बोली गई है। अगर आप उस पेशेंट की स्ट्रेंथ को ही अगर मेंटेन नहीं कर पाओगे तो उस ट्रीटमेंट का कोई भी फ़ायदा है नहीं। एक चीज़। सेकेंड, आयुर्वेद में व्यायाम भी कितना बोला है, तो अर्ध शक्ति व्यायाम, आपको आपके शरीर में जितना भी बल है उसका आधा बल तक व्यायाम करना है। तो इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस है आयुर्वेद में बल का या फिर ताकत या फिर स्ट्रेंथ का। तो आज के टॉपिक में हम पांच ऐसी औषधियों के बारे में बात करेंगे जो कि बल बढ़ाने का काम करती है। अब वो चाहे शारीरिक बल हो या मानसिक बल हो। आप में से कई लोग फिजिकल काम करते होंगे कि व्यायाम बहुत करते होंगे, भाग दौड़, ट्रैवलिंग बहुत होती होगी। जैसे मुंबई में रहते हैं तो दहानू, पालघर, विरार से चर्चगेट आते होंगे, तो जिनका ट्रैवल बहुत होता है, राइट, जो फिजिकली कुछ सामान उठाने का, पत्थर वत्थर फोड़ने का, कुछ सामान खींचने का, बड़े बड़े बोझ उठा के, बॉक्सेस उठा के, डिलीवरी बॉय वॉय, ये सब का काम, तो कुछ लोगों का फिजिकल काम बहुत होगा और वो बहुत जल्दी थक जाते होंगे। ऐसे लोगों को बल की ज़रूरत होगी, क्योंकि सबसे पहले बल चाहिए किसे, तो बल सभी को चाहिए। तो कुछ लोगों को फिजिकल शारीरिक बल अच्छा चाहिए होगा, कुछ लोगों को मानसिक बल बहुत अच्छा चाहिए होगा कि सपोज दिमाग का काम बहुत ज़्यादा करते हैं, हमेशा कुछ ना कुछ चालू रहता है, प्लानिंग करते रहते हैं, स्टूडेंट्स है तो हमेशा पढ़ाई करते रहते हैं और पढ़ाई कर कर के मतलब या फिर एग्ज़ाम आने वाली है और थोड़ा सा पढ़ने के बाद थक जाते हैं, ऐसे लोगों को बल चाहिए। जिनकी शादी हुई है, जो ऐसे बोलते हैं कि फिजिकल रिलेशन संबंध बनाने के बाद बहुत जल्दी थक जाते हैं या फिर शरीर में बल ही फील नहीं होता, उन्हें बल चाहिए। डिलीवरी हुई है प्रेगनेंसी के बाद और ऐसी लेडीज जो बोलती है कि थोड़ा भी काम किया हमारा बैटरी डाउन हो जाता है। या आप में से ऐसे लोग जो बोलते हैं कि सुबह सो के उठते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है, एकदम ताकत, एनर्जी वेनर्जी सब ठीक है, पर जैसे ही दोपहर आने लग जाती है, चार छः घंटे हुए नहीं कि हमारी बैटरी डाउन हो जाती है, हमें दोपहर में सोना ही पड़ता है वरना चक्कर आने लगता है, सिर दर्द होने लग जाता है। मतलब ताकत शुरू में तो बहुत अच्छी थी बट कुछ भी काम किया और बैटरी डाउन होने लग गई। ऐसी सारी की सारी तकलीफ़ों में आयुर्वेद में वैसे कोई भी एक चीज़ के लिए हज़ारों कॉम्बिनेशन, हज़ारों दवाइयाँ होती हैं, पर हम आज बात करेंगे टॉप पाँच ऐसी दवाइयों के बारे में जो कि शरीर और दिमाग दोनों का बल या स्ट्रेंथ बढ़ाने में मदद करती है, चाहे वो बीमारी के बाद आपको ताकत चाहिए हो या नॉर्मल जो रूटीन लाइफ है उसमें आप अपनी ताकत बढ़ाना चाहते हो। तो वो पांच दवाइयाँ हैं क्या, पूरी की पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में। मेरा नाम है dr arun mishra और मैं एक आयुर्वेदिक एमडी डॉक्टर हूँ और मुंबई के दादर एरिए में यहाँ पे पंचकर्म प्रैक्टिस करता हूँ। लोग बोलेंगे अब आजकल ये क्यों बोलने लग गए, क्योंकि कई लोग कमेंट करके ये बोलते हैं कि आप हो कौन, कहाँ से उठ के आए, आपको आयुर्वेद का कुछ पता है, पढ़ा है। तो कई बार भाई डिग्री विग्री भी बतानी पड़ती है कि हाँ मैंने आयुर्वेद का बीएमएस भी किया है, एमडी भी की है, और वो सब पढ़ने के बाद, हज़ारों पेशेंट देखने के बाद ये जो आयुर्वेद का ज्ञान है वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, ना कि कोई कुछ देखा और बोल दिया। तो चलिए आते हैं टॉपिक पे। बल बढ़ाने वाली पांच दवाइयाँ और उसमें इसी नाम से जुड़ी हुई दवा नंबर एक है, उसका नाम है बला। जी हाँ, बला, बी ए एल ए, इस नाम की दवा आती है जिसके नाम में ही बल है, तो आप समझ सकते हैं कि ये कितनी ताकतवर दवा होगी। बला कुछ इस तरीके का उसका पाउडर होता है। अगर इसे आयुर्वेद में पढ़ेंगे तो इसे स्निग्ध मधुर शीत ऐसे बोला है, अर्थात ये बाय नेचर चिकनी होती है, ये जो बला नाम की दवा होती है। अब आप टेंशन मत लीजिए कि आप जो बोल रहे हो वो कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये वाला ब्लड प्रेशर मत बढ़ाइए। मैं जो भी दवाइयाँ बोल रहा हूँ वो ईजिली कोई भी आयुर्वेदिक शॉप पे ऑनलाइन अवेलेबल है और बहुत ही सस्ते में अवेलेबल है, तो वो आप ले सकते हैं, राइट। ठीक, तो पहली दवाई है बला, जो कि मधुर स्निग्ध शीत होती है, अर्थात ये मी-, मीठी होती है, स्निग्ध चिकनी होती है और बाय नेचर ठंडी होती है। तो ये किन लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगी? तो आप में से ऐसे लोग जो कि वात और पित्त प्रकृति के हैं। वात और पित्त मतलब क्या, दुबले हैं, रूखे सूखे हैं, जिनको गर्मी बहुत लगती है, जो कि गर्म एरिए में रहते हैं, ऐसे सारे लोगों के लिए। जो आग के पास काम करते हैं, हलवाई है, खाना वाना बनाने का काम करते हैं, कंटिन्यू आग के कांटेक्ट में रहते हैं, स्टील, स्टील की कोई फैक्ट्री है लोहे की, वहाँ पे कंटिन्यू आग के पास रहते हो, ठीक। या फिर जो धूप में बहुत काम करते हैं कि भाई धूप में ही कंटिन्यू जिनका ट्रैवलिंग है और वो धूप और हवा के कारण जिनका शरीर सूखने लग गया है या जिनका बल कम होने लग गया है, या आप में से ऐसी महिलाएं जो कि 40-45 के आसपास की एज है, मेनोपॉज हो गया है और अब धीरे-धीरे शरीर सूखने की तरफ जाने लग गया है, तो जिनका पीरियड बंद हो गया है और पीरियड बंद होने के बाद जिनका शरीर सूखने लग गया है कि भाई पीरियड जब तक आ रहा था सब ठीक था बट अब शरीर दुबला पतला होने लग गया है, या जिनको गर्मी के मौसम में तकलीफ़ ज़्यादा होती है, गर्म चीज़ों से तकलीफ़ ज़्यादा होती है, थोड़ा भी हीट गर्मी वर्मी लगी बॉडी जो एकदम ड्रेन हो जाती है, ताकत फील नहीं होती, या जो सुबह तक तो ठीक रहते हैं पर जैसे ही दोपहर के बारह एक बजने लगते हैं और शरीर कमज़ोर होने लग जाता है, ऐसे सारे लोगों के लिए ये बला बहुत अच्छा काम करेगी। भाव प्रकाश ने इसका बेनिफिट बताते हुए बल कांतिकृत ऐसे करके कहा है कि ये बल बढ़ाने का काम करती है, फेस पे ग्लो लाने का काम करती है। और धन्वंतरी निघंटु ने इसके बारे में बताते हुए कहा है बल ओज वर्धयत्यापि, कि बल भी बढ़ाती है ओज भी बढ़ाती है। तो ऐसे सभी लोग जिनका धातु क्षय हो गया है या किसी भी कारण से शरीर सूखने लग गया है, कमज़ोर होने लग गया है, गर्मी बहुत लगती है, उन सभी लोगों के लिए ये कमाल की दवा है। कैसे यूज़ कर सकते हैं? तो इसका पाउडर मिलता है एक से तीन ग्राम की मात्रा में, शहद और घी विषम मात्रा, मतलब शहद एक चम्मच है तो घी वन फोर्थ या घी वन फोर्थ है तो शहद एक चम्मच, ऐसे मिला के इसे खाने के लिए खाना खाने के बाद सुबह शाम ले सकते हैं, या दिन में जब जब वीकनेस होगी तो ये एक से तीन ग्राम पाउडर, उसमें जो मिश्री खड़ी साकर जो मिलती है वो मिलाकर अगर आप लेते रहेंगे तो ये आपका जो बल बहुत जल्दी कम हो जाता है वो किसी भी कारण से, खास करके दुबले पतले कमज़ोर लोग जो बहुत जल्दी थक जाते हैं ऐसे लोगों के लिए, या जो मैथुन करने के बाद बहुत जल्दी जिनकी बॉडी थक जाती है, ऐसे सारे लोगों के लिए ये कमाल का एक टॉनिक रहेगा। नंबर दो, अश्वगंधा। जी हाँ, इसका नाम सुनते ही आजकल मार्केट में हर कोई जो भी जिम विम जाते हैं वो तो मसल बनाने के बाद कि मेरी सीक्रेट का राज शिलाजीत अश्वगंधा, ऐसे बहुत सारे लोग आपको सामान बेचते हुए मिलेंगे। या कुछ लोग तो अश्वगंधा नाम सुनते ही पहुंच जाते हैं कहीं और कि तीन घंटे तक बिना रुके लगातार और पता नहीं क्या क्या। देखिए, अश्वगंधा जो एक दवा है वो आयुर्वेद में बहुत ही कमाल की दवा है, बट ये केवल सेक्सुअल स्ट्रेंथ बनाने की बढ़ाने की दवा है या केवल मसल पावर बढ़ाने की दवा है, ऐसे जो भी लोग सोचते हैं वो थोड़ा सा इसको कम आ, समझ रहे हैं, क्योंकि आयुर्वेद में इसके कई सारे मल्टीपल सिस्टम पे फायदे बताए गए हैं। ये बाय नेचर उष्ण होती है, इसे आयुर्वेद में उष्ण गर्म बोला है और लघु स्निग्ध बोला है, अर्थात ये हल्का होता है, नेचर में चिकनापन पैदा करने वाला होता है और ये उष्ण होता है। तो सबसे पहली बात, किसके लिए ये फायदेमंद नहीं है? तो आप में से ऐसे लोग जिनको गर्मी बहुत लगती है, हीट रिलेटेड तकलीफ बहुत होती है, गर्म चीज़ों का काम करते हैं, गर्मी से परेशान है, मतलब ठंडी जितनी रही एसी वेसी पंखा वंखा मस्त काम करते रहेंगे, बट जैसे ही थोड़ी भी हीट लग गई और वो सोचेंगे कि मैं अश्वगंधा खा के घोड़ा बन जाऊंगा, तो अश्वगंधा आपको घोड़ा नहीं बनाता, इसमें घोड़े का जो मूत्र होता है उसके जैसे स्मेल आती है, इसलिए इसे अश्वगंधा बोला गया है। ओके, तो ये उनके लिए ज़्यादा अच्छे मंद दवा है या उनकी ताकत बढ़ाने के लिए अच्छा है जो कि वात और कफ वाले लोग हैं, जिनको ठंडी बहुत लगती है, ठीक, ऐसे लोगों के लिए कि ठंडी के मौसम में या कोई भी ठंडी चीज़ों का एक्सपोजर मिलने पे जो जल्दी थक जाते हैं उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। ठंडे एरियाज़ में जो रहते हैं, जो बहुत जल्दी ताकत कम हो जाती है, उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ठंडी रिलेटेड जिनको बीमारियां हैं और जिनका स्ट्रेंथ बॉडी का डाउन होने लग गया है, एग्जाम्पल, कुछ एग्जाम्पल देके बताओ तो जैसे कि ठंडी के कारण अगर जोड़ों का दर्द होता है, ठीक, या ठंडी के कारण जो होने वाली बीमारियां, उसमें क्या आ जाता है, हाइपोथायरॉयडिज्म जैसी जो बीमारियां हैं, तो ऐसी बीमारियों में अगर आप बहुत जल्दी थक जाते हैं, आपकी स्ट्रेंथ बहुत जल्दी डाउन हो जाती है, या आप में से ऐसी महिलाएं जो कि कफ और वात प्रकृति की हैं और डिलीवरी हुई है, उस टाइम पे आपका स्ट्रेंथ बहुत कम पड़ रहा है, तो ये फ़ायदेमंद रहेगा। आप में से ऐसी महिलाएं जो कि कफ वात नेचर की हैं और जब पीरियड्स आता है तब बॉडी की बैटरी पूरी ऐसी ड्रेन हो जाती है, ताकत ही नहीं लगती, ऐसे सारे लोगों के लिए ये बहुत अच्छा है। तो कफ वात रिलेटेड आप में से जो पुरुष हैं जिनको भाई गर्म जितना खिलाना है खिला लो, बट ठंडा बर्दाश्त नहीं होता, तो ऐसे लोग अगर स्ट्रेंथ बढ़ाना चाहते हैं, ताकत बढ़ाना चाहते हैं, चाहे वो शारीरिक हो या मानसिक हो, बल बढ़ाना चाहते हैं, लंबे समय तक कोई भी काम को कंटिन्यू करना चाहते हैं, तब अश्वगंधा फायदेमंद रहेगा। इसका आयुर्वेदिक श्लोक भी बोलते हुए बल्या रसायनी तिक्ता ऐसे करके शब्द आया है कि ये टॉनिक का काम करती है और स्ट्रेंथ बढ़ाने का काम करती है अश्वगंधा। और रक्त, मांस, मेद, मज्जा, शुक्र, इतनी धातुओं पे ये बहुत अच्छा काम करती है। तो जिनको मसल्स बढ़ानी है उनके लिए फ़ायदेमंद है, जिनको फैट बढ़ाना है उनके लिए फ़ायदेमंद है, जिनकी मज्जा धातु, दिमाग बहुत ज़्यादा खटपिट करके काम करता है, बहुत ज़्यादा ऑल द टाइम सोचते रहते हैं, कुछ ना कुछ चलते रहता है, ऐसे लोग बहुत जल्दी अगर थक जाते हैं, या जो सेक्सुअल एक्टिविटी बहुत करते हैं, मास्टरबेशन हो, फिजिकल रिलेशनशिप हो या जो कुछ भी हो, और उसके कारण जिनकी बैटरी बहुत जल्दी डाउन हो जाती है और ठंडी लगती है, तब अश्वगंधा आप यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ कर सकते हैं? तो अश्वगंधा का पाउडर आपको आराम से मिल जाएगा, आप वो यूज़ कर सकते हो। इसके आसव अरिष्ट मिलते हैं, इसका घी मिलता है, इसका टैबलेट मिलता है, तो ऐसे कई सारी चीज़ें इसकी मार्केट में मिल जाएगी। लेने की मात्रा एक से तीन ग्राम रहेगी, सुबह शाम खाना खाने के बाद मिश्री या फिर घी के साथ। गर्मी लगती है तब बला, ठंडी लगती है तब अश्वगंधा। चलिए चलते हैं तीसरे नंबर की दवा पे, जो कि बल या फिर ताकत बढ़ाने का काम करती है। अब ये है वन ऑफ द फेवरेट दवा जो कि मैं मेरे प्रैक्टिस में बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। और ये केवल आप में से ऐसे लोग जो बोलेंगे कि अच्छा ठीक है, वात पित्त भी है, पित्त कफ भी है, वात पित्त कफ तीनों है और सब खराब है, अब बोलो ऐसा कुछ है क्या कि सबका सब खराब है और ताकत बढ़ाना है? तो ऐसे बहुत सारी दवाइयाँ जो कि तीनों दोषों पे एक साथ काम करती हैं और बल बढ़ाती है, उसमें से एक है सारीवा। सारीवा जिसे कि अनंत मूल कहते हैं, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो डाल के रखा है। आप यूट्यूब पे जाओगे, Mishraveda सारीवा या फिर Mishraveda अनंत मूल डालोगे, वीडियो आ जाएगा। तो ये एक ऐसी कमाल की दवा है जो कि तीन के तीनों दोषों, चाहे किसी भी टाइप की कमजोरी हो, तीन के तीनों दोषों में से उसमें अगर बल बढ़ाना है तो ये बहुत काम की होती है। ये इसे गुरु स्निग्ध बोला है, इसे गुरु स्निग्ध बोला है। ये बाय नेचर ठंडी होती है वैसे तो, बट ये तीन के तीनों दोषों पे काम करती है। तो चाहे आप कुछ भी बीमारी आप पकड़ लो, चाहे बहुत ज़्यादा थिंकिंग करके आपके दोष खराब हुए, सारीवा काम करेगी। खून की कमी के कारण थकान होती है, इस पे काम करेगी। बहुत ज़्यादा मस्कुलर एक्टिविटी करते हो थकान होता है, काम करेगी। वेट लॉस होता है तब यूज़ कर सकते हो। डायबिटीज़ जैसी प्रॉब्लम है और ब्लड शुगर बहुत बड़ा रहता है और उसके कारण थकान है, तभी भी ये काम करेगी। शुक्र धातु वीक हो गई है तो मतलब किसी भी टाइप की अगर कमजोरी है, वन ऑफ द सेफेस्ट दवा, one of the easiest available दवा कि भाई सेफ ऐसा है, ये नहीं है कि ये ले लिया और आपको चक्कर आने लग गया, जलन होने लग गया, ब्लीडिंग होने लग गई। One of the safest drug जो अवेलेबल है वो है सारीवा, जो कि बहुत अच्छे से स्ट्रेंथ बढ़ाती है और स्पेशली रस, रक्त, शुक्र और जो मेद धातु है, इन धातु में बहुत अच्छा काम करती है। तो जिनको शुक्र धातु में बहुत ज़्यादा जलन वलन होती है, ऐसे लोगों को ताकत चाहिए, या किसी भी टाइप का लोग एक टॉनिक चाहते हैं कि भाई कोई एक आयुर्वेदिक टॉनिक बोलो हमें, ये मार्केट के ये जो डिब्बा उब्बा मिलते हैं या जो हमें शिलाजीत अश्वगंधा नहीं लेना, हमें वो लेने से तकलीफ होने लगती है क्योंकि वो गर्म है, तो क्या करें। तो जो सेफेस्ट दवा है, ईजिली अवेलेबल है, वो आप सारीवा है, वो यूज़ कर सकते हो। कैसे यूज़ करना है तो एक से तीन ग्राम की मात्रा में कुछ भी ऐसे पानी में, सौ ग्राम पानी में डाल के हल्का सा उबाल लो और दिन भर जब जब आपको थकान हो थोड़ी सी मिश्री मिला लो और सिप सिप करके लेते रहो। स्पेशली वो महिलाएं जिनके शरीर में खून की कमी होती है और वो बहुत जल्दी थक जाती हैं, ऐसी सभी महिलाओं के लिए भी सारीवा यूज़ किया जा सकता है। एक और दवा जो कि तीन के तीनों दोषों पे काम करती है बट गर्म है। पिछली कौन सी दवा थी? सारीवा। उस पर मैंने क्या बोला था कि तीनों दोषों पे काम करती है बट ठंडी है। अब हम बात कर रहे हैं एक ऐसी दवा जो कि ताकत बढ़ाती है और तीनों दोषों पे काम करती है, वो है कौच बीज। ये बाय नेचर गर्म होती है, उष्ण होती है, स्पेशली वात पे तो बहुत अल्टीमेट काम करेगी बट अन्य दोषों पे भी जाती है। तो ये गर्म टॉनिक है, सारीवा ठंडा टॉनिक था। अब ये किस पे काम करेगा तो ऐसे लोग जिनकी जिनको थकान आती है कोई भी वात रिलेटेड एक्टिविटीज़ करने के बाद, बहुत ट्रैवलिंग कर लिया थक गए, बहुत बोला थक गए, बहुत सोच लिया थक गए, सेक्सुअल एक्टिविटी की दो दो तीन तीन सात सात दिन तक बैटरी डाउन रहता है थक गए, उपवास थोड़ा सा किया बहुत जल्दी थक गए, ठीक है। तो कोई भी एक्टिविटी करने के बाद जिनकी बैटरी बहुत जल्दी डाउन हो जाती है या जिनकी पास्ट में ऐसी हिस्ट्री है कि भाई मास्टरबेशन वेशन बहुत किया था और अब बॉडी का जो ताकत है वो जीरो हो गया है, ठीक। या ऐसे लोग जो बोलते हैं कि भाई थोड़ा भी मैं व्यायाम कर लूँ, आपने जैसे आपके डाइट में बोला है कि दो सूर्य नमस्कार करने, एक सूर्य नमस्कार करने के बाद तो मुझे लगता है कि टाइट टाइट फिश हो गया, तब क्या करूँ। तो ऐसे में ये एक बहुत ही कमाल की दवा है जो कि सूखे जा रहे हैं, दुबले पतले कमज़ोर हो गए और ताकत चाहते हैं दिन भर, तो इसका नाम है कौच बीज। कौच बीज जिसे हम आयुर्वेद में कपी कच्चू कहते हैं, और ये कपी कच्छू या फिर कौच बीज इसे कपिकच्चू इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये बंदर लोग इसे खाते हैं, तो इसके जो ऊपर का लेयर होता है वो जहाँ भी टच हो जाए तो वहाँ खुजली होने लग जाती है, राइट। तो ये एक बहुत ही उनमें से कमाल की दवा है, तो इसे आप भी ऐड कर सकते हैं अपने ताकत को बढ़ाने के लिए। कैसे लेना है, नॉर्मली एक से तीन ग्राम या ऐसे अगर आपको टैबलेट मिलती है तो दो से चार टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं, मिश्री या फिर शहद या घी के साथ। या फिर जब भी आपको थकान हो, सपोज़ कि आपने छः बजे से काम चालू किया, एक दो बजे तक ठीक थे, अब दो बजे के बाद थकान होने लग गई है, तो ये दो टैबलेट मिश्री के साथ ले लेंगे तो और लंबे समय तक ये आपको काम करने में मदद करेगी। स्पेशली अगर स्पोर्ट्स एक्टिविटी करते हैं और बहुत जल्दी थकान होने लग जाती है, बाय नेचर ठंडे हैं, तब ये और अच्छा काम करेगा। तो आप में से ऐसे लोग जो हिमाचल, उत्तराखंड इस साइड में रहते हैं या ठंडे एरियाज़ में रहते हैं या ठंडे नेचर के हैं और कोई भी फिजिकल काम करने के बाद शरीर की ताकत जल्दी डाउन होने लग जाती है, उन सभी लोगों के लिए कौंच बीज फायदेमंद रहेगा। और लास्ट दवा, पांचवी दवा ताकत बढ़ाने के लिए, उसका नाम है शतावरी। शतावरी जो कि आराम से हर जगह मिलती है, इस पर मैंने कई वीडियोस यूट्यूब पे डाल कर रखे हैं। तो शतावरी ये बाय नेचर ठंडी होती है, वात पित्त पे बहुत अच्छा काम करती है। इसका स्पेशल एक्शन रहेगा ब्रह्मण। आप में से ऐसे लोग जो कि बहुत दुबले पतले कमज़ोर वीक है, हीट रिलेटेड तकलीफों से परेशान है क्योंकि ये ठंडी होती है, शरीर सूखने लग गया है, कमज़ोर होने लग गए अब, और आपको ताकत कम लगती है, वो किसी भी कारण से, बहुत ज़्यादा टेंशन करके ताकत कम हो रही है या फिर शरीर एकदम सूखते जा रहा है, दुबला पतला कमज़ोर होते जा रहा है, और फिर ऐसे में ताकत चाहिए कि भाई कुछ भी एक्टिविटी करके बहुत जल्दी थक जाते हैं। गर्मी का मौसम जब जब आता है तब हमारी बैटरी पूरी डाउन हुई रहती है, ऐसे लोग या थोड़ा सा भी जो एक्टिविटीज़ कर ली, चाहे वो फिजिकल एक्टिविटी हो, मेंटल एक्टिविटी हो, सेक्सुअल एक्टिविटी हो, ट्रैवलिंग कर लिया, ऐसे में जो बहुत जल्दी थक जाते हैं, ऐसे सभी लोगों के लिए जो कि ठंडा टॉनिक कोई ढूंढना चाहते हैं, ये बहुत अच्छा काम करेगा। इसका स्पेशली एक्शन रहेगा ऐसी महिलाएं जिनको जो डिलीवरी हुई है और डिलीवरी के बाद जब वो ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं, उसके बाद जब उनको ऐसा लगता है कि भाई हमारी तो बैटरी ही डाउन हो गई, ठीक, ऐसे लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। या फिर ऐसी महिलाएं जो बहुत अति चिंता करने की जिनकी नेचर है कि ऑल द टाइम खटखट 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 शांत ही नहीं होता, ऐसे सभी लोगों के लिए ये फ़ायदेमंद रहेगा। तो ये जो दवा है शतावरी, बाय नेचर ठंडी होती है, वेट पुट ऑन करती है, एक अच्छा खासा टॉनिक है। हाँ, पतले लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, मोटे लोग इसको ना यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा, उनके लिए सारी एक टाइम पे ज़्यादा सेफ दवा रहेगी। तो इसको आप शहद के साथ, घी के साथ, मिश्री के साथ एक बेस्ट कॉम्बिनेशन रहेगा कि आप इसे ले लो और इसमें एक से तीन ग्राम मिश्री, आधा चम्मच देसी गाय का घी मिक्स करो और दिन में तीन से चार बार जब जब आपको थकान हो ये दवा ले सकते हो, आपकी ताकत बढ़ जाएगी।
ठीक, तो ये तो था टॉप पाँच आयुर्वेद की ऐसी दवाइयाँ जो कि ताकत बढ़ाने का काम करती हैं और जिसे आप अपने लाइफ में यूज़ कर सकते हो। ईजिली अवेलेबल है हर जगह। फिर भी जाने से पहले, इन सभी को यूज़ करने से पहले पॉसिबल हो तो अपने एक बार आयुर्वेदिक डॉक्टर से कंसल्ट कर लें कि भाई आपके लिए ये चीज़ें सूटेबल है कि नहीं है। और ये सब करने के बाद भी अगर आपका बल नहीं बढ़ रहा तो फिर आपके यहाँ पे जो पंचकर्म सेंटर है वहाँ पे जाके अपने डॉक्टर को दिखाइए और उसमें फिर कई सारे ट्रीटमेंट है, जैसे बस्ती जैसे ट्रीटमेंट है जिसमें तेल या काढ़ा दिया जाता है, वो आप करा सकते हैं। अभ्यंग, फुल बॉडी मसाज जैसे ट्रीटमेंट करा सकते हैं। और बहुत ही शरीर सूख गया है तो षष्टिशाली क्षीर का जो होता है कि मतलब चावल होता है, उसको इन औषधियों को दूध में पकाया जाता है और उस चावल को डुबा डुबा के पूरे शरीर पे मालिश की जाती है। जिनका मसल्स डिस्ट्रॉफी होने लग गया, मसल्स सूखने लग गई है या मस्कुलर ताकत कम होने लग गई है, बॉडी एकदम ही लीन हो गई है, तो इन औषधियों को दूध में पकाकर अगर उसको चावल में डुबा के फुल बॉडी पे मालिश की जाए तो बहुत अच्छे से उस व्यक्ति की स्ट्रेंथ बढ़ती है, चाहे वो किसी की मसल्स की स्ट्रेंथ कम हो गई हो या शरीर में और भी किसी टाइप की कमजोरी हो। तो ये तो था टॉप पाँच दवा जो कि ताकत बढ़ाती है, बल बढ़ाती है। इसमें से कौन सी दवाइयाँ आपने यूज़ की है या आपका क्या एक्सपीरियंस है, आप शेयर कर सकते हैं। और ऐसे कौन से टॉपिक्स के ऊपर टॉप पाँच चीज़ें आप जानना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।